बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हम रिएक्शंस ऑफ अल्कीन्स डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किए थे ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। आज हमारा लास्ट लेक्चर अल्कीन से रिलेटेड ऑक्सीडेशन रिएक्शंस का भी लास्ट लेक्चर है, ओजोनोलाइसिस। ठीक है, ओजोनोलाइसिस ऑफ अल्कीन्स से क्या मुराद है? Ozone allotropic form of oxygen है, that is highly reactive form. Ozonolysis, ozonolysis आपका मतलब होता है ब्रेक करना। So breaking of the carbon carbon double bond by using ozone is known as ozonolysis. Ozone allotropic form of oxygen है, हाईली रिएक्टिव होती है और ओजोन के अंदर दोनों टर्मिनल होते हैं, पॉजिटिव सेंटर भी होता है और नेगेटिव सेंटर भी होता है आपस इसके अंदर जो है वो। तो ये जो पॉजिटिव सेंटर है ये एक कार्बन के साथ बॉन्ड बनाता है, जो नेगेटिव सेंटर है वो दूसरी कार्बन के साथ बॉन्ड बनाता है। अगर आप इसको ओजोन को डबल बॉन्ड के साथ अल्कीन्स के अंदर ऐड करें, मिक्स करें आप पास जो है, तो जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो एक्ट करता है एज एन इलेक्ट्रोफाइल और जो नेगेटिव आपका टर्मिनल है वो एक्ट करता है as a nucleophile. So alkene using this pi electrons ये अटैक करते हैं इस पॉजिटिव ऑक्सीजन के ऊपर और रिजल्टिंगली आपकी जो सेकंड कार्बन है वो पॉजिटिव हो जाती है। तो एट द सेम टाइम जो आपकी ऑक्सीजन है, नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन, वो इस कार्बन के ऊपर अटैक करती है और ये इस तरह से नीचे से साइड वाली साइड से जो है वो डबल बॉन्ड डबल बॉन्डेड कार्बन के ऊपर जाके अटैच हो जाता है। रिजल्टिंगली आपको एक साइक्लिक प्रोडक्ट मिलता है जिसमें थ्री ऑक्सीजन मेंबर होते हैं और दो कार्बन आपस में। सो ऑक्सीजन जब इस तरह से अटैच हैं और ये साइक्लिक मेंबर जो है वो कहलाता है molozonide. It is highly unstable. So ये अपने आप को रीअरेंज कर लेते हैं और रीअरेंज करके ये कन्वर्ट हो जाता है ओजोनाइड के अंदर। आपस में ओजोनाइड भी अनस्टेबल है बट रिलेटिवली टू मोलोजोनाइड ये थोड़ा सा क्या होता है, स्टेबल होता है आपस में। इसके अंदर देन आप वाटर ऐड कर दें और जिंक की प्रेजेंस में, जेड एन की प्रेजेंस में, तो आपका ये जो ओजोनाइड है इसकी ब्रेकिंग हो जाती है यहाँ से ऑक्सीजन की दोनों साइडों से, जो ऊपर सेंटर में ऑक्सीजन है उसकी दोनों साइडों से ब्रेकिंग हो जाती है और रिजल्टिंगली देखिए यहाँ से ये सिंगल बॉन्ड टूटता है, इस तरह से टूटता है कि ये शिफ्ट हो जाता है between the carbon and oxygen. तो यहाँ पे ऑलरेडी एक सिंगल बॉन्ड है, जब ये भी शिफ्ट होगा तो डबल बॉन्ड बन जाएगा और कार्बन के फिर एक दो और तीन बॉन्ड हो रहे होंगे तो ये जो ऑक्सीजन सॉरी ऑक्सीजन के फिर एक दो और तीन बॉन्ड हो रहे होंगे तो ये जो ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड है ये भी ब्रेक हो जाता है और ये शिफ्ट हो जाता है नेक्स्ट आपका कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड में। तो फिर यहाँ पे कार्बन के पांच बॉन्ड हो रहे होते हैं, एक दो तीन, चार और एक पाँच। तो फिर ये जो आपका कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड है टॉप वाली ऑक्सीजन के साथ, ये भी टूट जाता है, यहाँ से ब्रेक हो जाता है, ऑक्सीजन पे शिफ्ट हो जाता है। ये ऑक्सीजन एटम जो है वो वाटर के साथ मिलके हाइड्रोजन परऑक्साइड बना देता है। इसमें आप देखें कार्बन ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड बन रहा है, यहाँ पे भी कार्बन ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड बन रहा है। So carbon oxygen double bond और इन कार्बन के ऊपर दो दो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स अटैच हैं। तो रिजल्टिंगली आपको जो प्रोडक्ट्स मिलते हैं वो कार्बोनाइल कंपाउंड्स होते हैं। कार्बोनाइल कंपाउंड्स, एक कार्बन कार्बोनाइल कंपाउंड अगर उसमें एक साइड पे एच है, आपस fix it is an aldehyde, यहाँ पे कोई आर चेन भी हो सकती है, बट एक कार्बन एल्डिहाइड को हम फॉर्मेल्डिहाइड या मेथानल कहते हैं। आईयूपैक नेम इसका मेथानल है। सो, आपको ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको वैसे भी पूछ सकते हैं, वो एग्जाम्स में आया हुआ है साहिवाल बोर्ड के अंदर, कन्वर्ट इथीन इनटू फॉर्मेल्डिहाइड या how will you prepare carbonyl compounds from alkenes. Use क्या है? अच्छा, यहाँ पे जो हाइड्रोजन परऑक्साइड बनती है वो जिंक के साथ रिएक्शन करके जिंक ऑक्साइड एंड वाटर में कन्वर्ट हो जाती है। It is very important reaction. इसका यूज़ क्या है? ये यूज़ होता है to locate the position of the double bond in an alkene. Double bond की प्रेजेंस नहीं बल्कि डबल बॉन्ड की पोजीशन के बारे में बताता है अल्कीन के अंदर मौजूद कि डबल बॉन्ड कहाँ पे मौजूद होगा। कैसे ये पोजीशन के बारे में बताता है? हम यहाँ पे दो अल्कीन्स लेते हैं by changing the position of the double bond. देखिए वन ब्यूटीन, वन ब्यूटीन की आप ओजोनोलाइसिस करें तो सेम सीक्वेंस में पहले वन ब्यूटीन के अंदर जब ओजोन ऐड होती है तो मोलोजोनाइट बनता है, वो रीअरेंज होकर ओजोनाइट बनाता है। उस ओजोनाइट की जब आप हाइड्रोलाइसिस कराते हैं द प्रेजेंस ऑफ जिंक आपके पास है, उसको ट्रीट करवाते हैं जिंक एंड वाटर के साथ, तो देखिए इस सेंटर ऑक्सीजन के यहाँ से भी ब्रेकिंग होती है और यहाँ से भी, रिजल्टिंगली इस कार्बन ऑक्सीजन में भी डबल बॉन्ड बन जाएगा, इस कार्बन ऑक्सीजन में भी डबल बॉन्ड बन जाएगा। ये जो कार्बन ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड बन रहा है इस कार्बन के साथ दोनों तरफ हाइड्रोजन अटैच होंगे, ठीक है, और इसमें एक तरफ हाइड्रोजन अटैच होगा, एक तरफ ये R chain ethyl group attach होगा आपके पास इसके अंदर। सो यहाँ पे आपको दो डिफरेंट प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं, एक तीन कार्बन एल्डिहाइड मिल रहा है और एक जो है वो आपके पास एक कार्बन एल्डिहाइड मिल रहा है। लेकिन मैं अगर ब्यूटीन ही लूँ और उसमें डबल बॉन्ड की पोजीशन चेंज करके वन से टू ब्यूटीन कर दूँ तो सेम वे में आप उसकी ओजोनोलाइसिस कराते हैं in the presence of water और जिंक के साथ जब आप ट्रीट करवा रहे होते हैं, जोनो पहले ओजोन ऐड करेंगे तो उसी तरह से टू ब्यूटीन से मोलोजोनाइट बनेगा, फिर ओजोनाइट बनेगा, और फिर आज जब आप उस ओजोनाइट को ट्रीट करवाएंगे जिंक एंड वाटर के साथ तो यहाँ से देखिए यहाँ से ब्रेकिंग होगी, यहाँ पर डबल बॉन्डेड कार्बन्स ब्रेक होके वो ईच डबल बॉन्डेड कार्बन के साथ ऑक्सीजन अटैच कर देना होता है आपने, ठीक है। ईच डबल बॉन्डेड कार्बन के साथ जब आप ऑक्सीजन अटैच करेंगे तो यहाँ देखें डबल बॉन्डेड कार्बन यहाँ से ब्रेक हो रही हैं, दोनों फ्रेगमेंट्स जो हैं ये दोनों पार्ट्स दो दो कार्बन्स पर मुश्तमिल है। सो यहाँ पे आपको दो मॉलिक्यूल मिलेंगे एसीटल्डिहाइड के आप पास जो है। देखिए आप position of the double bond change होने से nature of the products change हो रही है। अगर डबल बॉन्ड वन पोजीशन पे था तो एक तीन कार्बन और एक कार्बन कार्बोनाइल कंपाउंड्स प्रोड्यूस हुए हैं, और अगर वो टू पोजीशन पे था तो दोनों दो दो कार्बोनाइल दो दो कार्बन वाले कार्बोनाइल कंपाउंड्स प्रोड्यूस हुए हैं आपके पास इसके अंदर जो है वो। सो, इसलिए आप ओजोनोलाइसिस को यूज़ कर सकते हैं to locate the position of the double bond in the alkene molecule. Triple bond की पोजीशन भी इसे वेरीफाई की जा सकती है, पोजीशन जो है वो पता लगाई जा सकती है इसके अंदर। नेक्स्ट हमारा है reaction polymerization. Poly means many, mer का मतलब होता है यूनिट्स और पार्ट्स। मेनी यूनिट्स, मेनी यूनिट्स, ठीक है। एशन का मतलब है प्रोसेस। ये ऐसा प्रोसेस है जिसमें बहुत सारे यूनिट्स आपस में मिलके एक लार्ज मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं। सो पॉलीमराइजेशन के अंदर क्या होता है, in this process small organic molecules जिन्हें हम मोनोमर्स कहते हैं combine together to form the large molecules जिन्हें हम पॉलीमर्स कहते हैं। और ये प्रोसेस क्या कहलाता है, पॉलीमराइजेशन कहलाता है। हम अल्कीन्स की भी पॉलीमराइजेशन करा सकते हैं, जैसे आपकी टेक्स्ट बुक के मुताबिक उसने इथीन को पॉलीमराइज किया हुआ है। इथीन को पॉलीमराइज कराने के लिए आप N number of ethene molecules लेंगे और उनको प्रॉपर सफिशिएंट कंडीशंस प्रोवाइड करेंगे, that is 400 degree centigrade temperature, 100 atmospheric pressure and traces of oxygen round about 0.1%। ये एज अ कैटलिस्ट जो है वो काम कर रही होती है ट्रेसेस ऑफ ऑक्सीजन। तो ये आपकी जो एन नंबर ऑफ इथीन के मॉलिक्यूल्स हैं ये आपस में एडिशन, यहाँ पे एडिशन पॉलीमराइजेशन होगी, ये आपस में ऐड होंगे मॉलिक्यूल्स, आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा यहाँ पे that is polyethylene आपके पास जो है, it is a polymer macromolecule आपके पास जो है। इसके अंदर आपके जितने भी ये प्लास्टिक के बैग्स हैं, शॉपिंग बैग्स वगैरह, टॉयज़, केबल्स वगैरह, आप इसे पॉलीथाइलिन से बना सकते हैं। इसके अंदर जो है वो इसकी प्रॉपर्टीज़ को हम चेंज कर सकते हैं, इस पर डिफरेंट एडिटिव्स ऐड करके, प्लास्टिसाइजर्स वगैरह ऐड करके अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर सकते हैं। इसमें अदर कैटलिस्ट भी हम यूज़ कर सकते हैं। अदर कैटलिस्ट जो आपकी बुक में दो मेंशन है वो है aluminium triethyl and titanium tetrachloride, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर। लास्ट टॉपिक है अल्कीन्स का, यूजेस ऑफ इथीन। इथीन के यूजेस जो है, ethene is an important industrial chemical, ये चैप्टर नंबर सेवन में भी आपने पढ़ा। इथीन से आप पॉलीथाइलिन बना रहे हैं, अभी आपने ऊपर पढ़ा है, ठीक है। पॉलीथाइलिन या पॉलीथीन कह सकते हैं कि प्लास्टिक मटेरियल है जो कि टॉयज़, केबल्स, बैग्स एक्सेट्रा बनाने में यूज़ होता है। It is very important कि ये for artificial ripening of the fruits के लिए इथीन गैस को यूज़ किया जाता है। इथीन गैस जो है वो नेचुरली तौर पर भी फ्रूट्स में से रिलीज़ होती है, ये हार्मोन है इथीन जो है वो फ्रूट्स के अंदर।
बनाना जो है वो सबसे ज़्यादा इथीन गैस जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, तो इसलिए अगर आप कोई भी चीज़ उसके साथ रख देते हो तो वो भी बहुत जल्दी राइप कर जाती है। एज ए जनरल एनेस्थेटिक बेहोशी के एजेंट के तौर पर या किसी भी ड्रग के साथ मिक्स करके भी इसको आगे यूज़ किया जा सकता है। मस्टर्ड गैस एक बहुत इंपॉर्टेंट इसका यूज़ रहा है पास्ट के अंदर कि इथीन से मस्टर्ड गैस बनाई जाती थी आपस में। और मस्टर्ड गैस एक केमिकल वेपन है जो कि वर्ल्ड वार वन के अंदर इस्तेमाल हुआ था। मस्टर्ड गैस को मस्टर्ड गैस इसलिए कहते हैं क्योंकि उसकी मस्टर्ड लाइक स्मेल होती है। ये गैस नहीं है बल्कि एक हाई बॉइलिंग लिक्विड होता है और जब ये हवा में डिस्पर्स होता है तो ये छोटे छोटे पानी के कतरों की तरह, टाइनी ड्रॉपलेट्स की तरह जो है मिस्ट जैसे आप बनाता है। इसके अंदर स्प्रे बोतल में से जैसे स्प्रे करते हैं आप तो वो बिल्कुल छोटे छोटे पानी के ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। ये एक पावरफुल वेजिकेंट है। वेजिकेंट मतलब ये ब्लिस्टर्स, ये स्किन के ऊपर जब गिरते हैं तो स्किन के ऊपर दाने बन जाते हैं, छाले बना देता है आप पास इसके अंदर, और वो पस वाले छाले बनते हैं। ये वर्ल्ड वार वन के अंदर यूरोपियन आर्मी ने इसको यूज़ किया था एज अ केमिकल वेपन और इससे बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई थी इसके अंदर जो है। इसको बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इथीन का रिएक्शन करवाते हैं सल्फर सल्फोराइल क्लोराइड के साथ। रिजल्टिंगली यहाँ पे दो सल्फर एटम्स हैं, दो में से एक सल्फर एटम के साथ दोनों जो है वो इथीन के मॉलिक्यूल्स अटैच हो जाते हैं और आगे उनके जो है वो क्लोरीन्स अटैच होती हैं, सल्फर का एटम जो है वो अलहदा हो जाता है इसके अंदर जो है वो। सल्फ मस्टर्ड गैस, इसका जो आईयूपैक नेम है that is two two prime dichloroethyl sulphide. Sulphur से अगर आप यहाँ नंबरिंग करते हैं तो it will be one and it will be two. So इधर से भी आप कर सकते हैं, तो इसमें और ऊपर वाले में फ़र्क करने के लिए इसे हम वन प्राइम कह देते हैं, इसको हम टू प्राइम कह देते हैं। सो टू टू प्राइम पे क्या लगा हुआ है, डाइक्लोरो ग्रुप्स लगे हुए हैं दो, और दो दफ़ा ही आपकी दो दो कार्बन आ रही हैं, तो ये डाई का वर्ड दोनों के लिए यूज़ हो रहा है, क्लोरो के लिए भी और इथाइल के लिए भी, और सल्फर लगा हुआ है। आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर एमसीक्यूज में वो लिख रहा है बीटा बीटा प्राइम, तो अगर हम इसे कॉमन सिस्टम में यूज़ करेंगे तो कार्बन नंबर वन अल्फा कहलाएगी, कार्बन नंबर टू बीटा, और carbon number one prime alpha prime, और कार्बन नंबर टू जो है वो बीटा प्राइम। तो आप यहाँ पे बीटा बीटा प्राइम भी कह सकते हैं मस्टर्ड गैस के नाम को, आप इस तरह से भी लिख सकते हैं beta beta prime dichloroethyl sulphide. Thank you.